Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं 34 size petticoat Ki Cutting And Stitching बताऊंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, पेटीकोट का कपड़ा ये मैं दो मीटर ली हूँ और सबसे पहले कपड़े को खोलना है और खोलने के बाद एक साइड से पहले नाड़े के लिए कपड़ा निकालते हैं। तो यहाँ देखिए, एक साइड से मैं 1.5 इंच पे मैं निशान लगा रही हूँ, नाड़े के लिए कपड़ा निकाल रही हूँ। यहाँ से मैं तो यहाँ से थोड़ा सा कैंची से कट कर लेंगे और कैंची से कट करने के बाद हाथ से ही लंबाई वाला पूरा कपड़ा हम निकाल लेंगे। ऐसे हाथ से ही कपड़ा निकाल लेंगे। ये कपड़ा मैं नाड़े के लिए निकाल ली हूँ। अब इसके बाद से कपड़े को फिर से टू लेयर में, जैसे पहले फोल्ड था लंबाई में वैसे ही फोल्ड करना है। अच्छे से कपड़े को मिलाते हुए फोल्ड कर लेना है। यहाँ मैं कपड़े को टू लेयर में फोल्ड कर ली हूँ, ये देखिए ऐसे। अब यहाँ ऊपर से बेल्ट के लिए कपड़ा निकालना है। बेल्ट हम ऐसे बनाते हैं तो उसके लिए हमें कपड़े की कटिंग करना है। यहाँ ऊपर से हम फाइव इंच पे निशान लगाएंगे। बेल्ट की कटिंग करेंगे तो ऊपर से हम फाइव इंच पे निशान लगा लेंगे। ऐसे फाइव इंच पे निशान लगा लेना है, ये देखिए। और कपड़े को अगर फोल्ड करके हम कटिंग कर रहे हैं तो कपड़े को फोल्ड करेंगे तो टू पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाएंगे और खोलेंगे तो फाइव इंच पे निशान लगाएंगे। तो ऐसे यहाँ से फाइव इंच पे निशान लगाते जाना है। ऐसे निशान लगा के और इस निशान को सीधा मिला लेना है। ऐसे सीधा मिला लेंगे। अब यहाँ से हम कपड़े की कटिंग कर लेंगे। यहाँ मैं कपड़े की कटिंग कर ली हूँ, ये देखिए। तो इतना कपड़ा जो मैं निकाली हूँ बेल्ट के लिए, ये कपड़ा कमर में कम पड़ जाएगा क्योंकि कमर थर्टी फोर साइज़ बनाना है और इसकी कमर की चौड़ाई आ रही है थर्टी टू इंच। तो उसके लिए फिर से एक बार मैं कपड़ा निकालूंगी। इसी कपड़े को रख लेना है और फिर उतना ही कपड़ा एक बार और निकाल लेना है। ऐसे कपड़े की कटिंग कर लेना है। यहाँ मैं दो बार कपड़े की कटिंग कर ली हूँ, ये देखिए। ऐसे दो बार कपड़े की कटिंग की हूँ मैं। दो बार कपड़े की कटिंग करने के बाद देखिए, बेल्ट हम ऐसे बनाते हैं तो हाफ हाफ इंच नीचे से सिलाई में जाएगा और तैयार बेल्ट टू इंच का रहेगा। और लंबाई में देखिए जितना भी हमको कपड़ा जोड़ना होगा उतना हम कपड़ा यहाँ से जोड़ लेंगे। ये बेल्ट की कटिंग हो गई है। अब ये जो कपड़ा बचा है उसमें हम कली की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, कपड़े को फिर से लंबाई में हमको फोल्ड करना है। लंबाई में ऐसे पहले टू लेयर में फोल्ड कर लेंगे।
बराबर में कपड़ा मिलाते हुए फोल्ड करना है और फिर उसको हम एक बार और चौड़ाई से फोल्ड करेंगे तो ये फोर लेयर में आ जाएगा, यानी कि कपड़े को फोर लेयर में फोल्ड करना है। अच्छे से बराबर में कपड़े को मिलाते हुए फोर लेयर में फोल्ड कर लेना है। यहाँ देखिए कपड़े को मैं फोर लेयर में फोल्ड कर ली हूँ और कपड़े का ओपन साइड मैं उधर रखी हूँ और फोल्ड वाला साइड मैं अपने साइड रखी हूँ। अब यहाँ देखिए पेटीकोट में हम सिर्फ दो नाप लेते हैं, पहला लंबाई का और दूसरा कमर का। तो लंबाई यहाँ 34 चाहिए और कमर भी 34 ही चाहिए। तो ये देखिए सबसे पहले हम कपड़े की लंबाई को नापेंगे तो कपड़े की लंबाई आ रही है 34 इंच और हमको तैयार पेटीकोट भी 34 इंच ही चाहिए। तो इसमें हम ऊपर 2 इंच का जब हम बेल्ट जोड़ेंगे तो इसकी लंबाई आएगी 36 इंच, लेकिन फिर हम नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे तो फिर इसकी लंबाई आ जाएगी 34 इंच। तो इसमें लंबाई में कुछ नहीं करना है। अब देखिए अब इसमें कमर भी 34 इंच ही चाहिए तो उसमें हम 8 से डिवाइड करेंगे। तो देखिए डिवाइड करने का सबसे आसान तरीका, इंची टेप को ऐसे फोल्ड करना है। ऐसे देखिए दो बार मैं फोल्ड की हूँ। अब यहाँ मैं तीसरी बार जब मैं फोल्ड करूँगी तो ये 8 से डिवाइड हो जाएगा। जब इंची टेप 8 भाग में आएगा तो 8 से डिवाइड हो जाएगा। अब ऐसे फोल्ड करके और इसी को रख के यहाँ हमको निशान लगा लेना है, या फिर आप 34 से 8 से डिवाइड भी कर सकते हैं तो 8.2 आएगा तो उतना निशान लगा लेना है, या फिर ऐसे भी करके निशान लगा लेंगे। तो ये देखिए यहाँ मैं निशान लगा रही हूँ और फिर एक निशान यहाँ भी लगा रही हूँ, दोनों कॉर्नर में निशान लगाना है। अब ये निशान लगाने के बाद देखिए सिलाई के लिए 1 इंच एक्स्ट्रा एक बार और निशान लगाएंगे दोनों साइड, और जो बाहर वाला निशान जो लगा है बाद में उस निशान को मिला लेना है। ऐसे इंची टेप को तिरछे में रखना है और दोनों निशानों को मिला लेना है। या फिर कपड़े को ऐसे भी फोल्ड करके हम निशान बना लेते हैं, ऐसे भी सीधा निशान बनता है, ऐसे करके और हाथ से अच्छे से प्रेस कर देंगे तो यहाँ निशान बन जाएगा। देखिए इस साइड भी निशान बन गया है। अब इसी निशान पे हमको कटिंग कर लेना है। ये देखिए कली की भी कटिंग हो गई है। अब ऊपर से ये कपड़ा ज्वाइंट था तो उसको सबसे पहले हम अलग कर लेंगे। ये देखिए इसमें ऊपर से ज्वाइंट है, इसको अलग कर लेंगे और इसमें नीचे से ज्वाइंट है तो इसको भी हम अलग कर लेंगे। ऐसे ये अलग करने के बाद देखिए कपड़े को ऐसे बीच से बराबर में फोल्ड करना है। ऐसे कली वाला कपड़ा लेंगे और बीच से ऐसे फोल्ड करेंगे तो नीचे हल्का सा ये तिरछे में कपड़ा एक्स्ट्रा आएगा, उसको कटिंग कर लेना है। दूसरे वाले पार्ट में भी ऐसे ही करना है, हल्का सा जो नीचे कपड़ा एक्स्ट्रा आ रहा है उसको कटिंग कर लेना है।
देखिए ये पतला वाला चार कली निकलता है इसमें से, और पतले वाले में एक साइड तिरछा रहता है और एक साइड सीधा रहता है, और चौड़ा वाला इसमें से जो फोल्ड वाला साइड था उधर से टू कली निकलेगा और दोनों साइड इसमें तिरछा ही रहता है। जो कटिंग वाला पार्ट रहता है दोनों साइड तिरछा रहता है, और पतले वाले में एक साइड तिरछा रहता है और एक साइड सीधा रहता है। तो देखिए कली को ज्वाइंट कैसे करना है। बीच में हम चौड़ा वाला कली रखेंगे और किनारे किनारे पतला वाला कली रखेंगे। तो पतले वाले में का जो सीधा वाला साइड है उसको हम ज्वाइंट करते हैं। बीच वाला तिरछा है तो पतले वाले में का सीधा वाला साइड लेंगे और हम उसमें ज्वाइंट कर लेंगे। दोनों साइड सीधा वाला कली लेके हमको ज्वाइंट कर लेना है। ऐसे देखिए, तो ऐसे ही हमको पेटीकोट का दोनों पार्ट ज्वाइंट कर लेना है। यहाँ देखिए, यहाँ मैं कली को ज्वाइंट कर ली हूँ। बीच में चौड़ा वाला कली है और दोनों साइड पतला वाला कली है। ऐसे मैं दोनों पार्ट की कली को मैं जोड़ ली हूँ। ये देखिए, ऐसे दोनों पार्ट की कली को मैं जोड़ ली हूँ और दोनों को मैं एक साथ मैं जोड़ ली हूँ। ऐसे पेटीकोट में दो पार्ट होता है, फ्रंट और बैक, तो दोनों को मैं एक साथ ज्वाइंट कर ली हूँ। यहाँ देखिए, साइड से मैं सिलाई लगा ली हूँ, एक साइड से मैं सिलाई लगा ली हूँ ऐसे, और जो दूसरा वाला साइड है उधर से खुला रहता है तो ऊपर से थोड़ा सा ओपन रहता है, तो उसके लिए मैं ऐसे ऊपर से फाइव इंच इतना निशान लगा के और ऐसे मैं फोल्ड करके और सिलाई लगा ली हूँ दोनों पार्ट में, इसमें भी और इसमें भी। दोनों पार्ट में ऊपर से फाइव इंच इतना निशान लगा के मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब इसमें बेल्ट को ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, बेल्ट के लिए जो मैं दो बार कपड़े की कटिंग की थी उस कपड़े को मैं ज्वाइंट कर ली हूँ। पहले कमर से नाप ली हूँ और जितना भी कपड़ा छोटा पड़ रहा था उतना कपड़ा मैं इसमें ज्वाइंट कर ली हूँ और ज्वाइंट करने के बाद एक साइड से मैं कपड़े में सिलाई लगा ली हूँ। अब इसमें बेल्ट को ज्वाइंट करना है। तो देखिए, सबसे पहले हम पेटीकोट वाले कपड़े को हम ऐसे उल्टा वाला साइड हम ऊपर रखेंगे और बेल्ट में भी जो कपड़ा ज्वाइंट हुआ है उसको हम ऊपर रखेंगे। ऐसे दोनों उल्टा वाला साइड ऊपर रखते हुए ऐसे कमर में पहले सिलाई लगा लेना है। पूरे कमर में ऐसे सिलाई लगा लेना है। यहाँ मैं देखिए कमर में सिलाई लगा ली हूँ। अब सिलाई लगाने के बाद देखिए बेल्ट वाले कपड़े को ऊपर से हल्का सा फोल्ड करते हुए और नीचे वाले कपड़े का जो सिलाई वाला कपड़ा है उसको ऊपर के साइड करते हुए और बेल्ट वाले कपड़े को उसके नीचे रखते हुए सबसे नीचे एक सिलाई लगा लेना है और एक सिलाई थोड़ा सा ऊपर लगाना है, यानी कि यहाँ दो सिलाई लगा लेना है। बेल्ट पे दो सिलाई लगाना है और नीचे मोहरी जब हम फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे तो देखिए ऐसे हम फोल्ड करेंगे, दो बार इसको फोल्ड करेंगे, ऐसे फोल्ड करते जाएंगे और नीचे भी हमको दो सिलाई लगा लेना है, एक सिलाई नीचे और एक सिलाई ऊपर, और फिर साइड से भी सिलाई लगा लेना है। यहाँ देखिए, यहाँ मैं बेल्ट भी ज्वाइंट कर ली हूँ और मोहरी के लिए भी नीचे मैं फोल्ड करके मैं सिलाई लगा ली हूँ।
और साइड से भी मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब ये पेटीकोट तैयार हो गया है। ऐसे देखिए पेटीकोट तैयार है। ये जो मैं नाड़ा के लिए कपड़ा निकाली थी, तो देखिए नाड़ा कैसे बनाते हैं। जो कपड़े का किनारी है उसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे, एक बार उधर से और एक बार इधर से, और फिर एक बार बीच से फोल्ड कर लेंगे और पूरे लंबाई में हम ऐसे फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you.